हेलो बच्चों, आज का हमारा सब्जेक्ट है मैथ और मैथ में आज हम सीखेंगे नंबर्स 1 टू 50। तो चलो पहले नंबर 1 टू 10 को हम रिकॉग्नाइज करना सीख लेते हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 1 0 10। Okay बच्चों, हमने नंबर 1 टू 10 को रिकॉग्नाइज करना सीख लिया। अभी हम सीखेंगे नंबर्स 1 टू 50। तो चलो सीखते हैं नंबर 1 टू 50 कैसे लिखते हैं। पहले लिखेंगे 1। 1 लिखने के लिए आपको जस्ट एक स्टैंडिंग लाइन बना देनी है। देन 2 लिखने के लिए curve, then slanting line, then sleeping line. तो बन गया नंबर 2। 2 के बाद 3। 3 लिखने के लिए हमको क्या करना है, पहले sleeping line, then slanting line, then curve. तो बन गया नंबर 3। 3 के बाद 4। 4 लिखने के लिए पहले slanting line, then sleeping line, then standing line. तो बन गया नंबर 4। 4 के बाद 5, sleeping line, then standing line, then curve. तो बन गया नंबर 5। 5 के बाद 6।
तो पहले क्या करना है, ऐसे कर्व, और कर्व करने के बाद अंदर की साइड ऐसे एक सर्कल, तो बन गया नंबर सिक्स। सिक्स के बाद सेवन। तो सेवन लिखने के लिए पहले sleeping line, then slanting line, तो बन गया नंबर सेवन। सेवन के बाद एट। एट के लिए पहले ऐसे कर्व, देन ये कर्व को यहाँ से ऊपर तक ऐसे ज्वाइन कर दो, तो बन गया नंबर एट। Then nine. नाइन के लिए कर्व, देन स्टैंडिंग लाइन, और नाइन के बाद वन ज़ीरो टेन। तो वन लिखने के लिए स्टैंडिंग लाइन एंड ज़ीरो के लिए सर्कल, तो बन गया नंबर टेन। तो चलो अभी टेन के बाद बच्चों कौन सा नंबर आता है? वन वन इलेवन। तो चलो इलेवन की लाइन लिखते हैं। One one eleven, one two twelve, one three thirteen, one four fourteen, one five fifteen, one six sixteen, one seven seventeen, one eight eighteen, one nine nineteen, two zero twenty. Two zero twenty के बाद कौन सा नंबर आता है बच्चों? टू वन ट्वेंटी वन। तो यहाँ पे हम ट्वेंटी वन की लाइन लिखेंगे। Two one twenty one, two two twenty two, two three twenty three, two four twenty four, two five twenty five, two six twenty six, two seven twenty seven, two eight twenty eight, two nine twenty nine and three zero thirty. Three zero thirty के बाद कौन सा नंबर आता है? थ्री वन थर्टी वन। तो यहाँ पे कौन सी लाइन आएगी? थ्री वन की, थर्टी वन की। तो चलो यहाँ पे लिखते हैं three one thirty one, three two thirty two, three three thirty three, three four thirty four, three five thirty five, three six thirty six, three seven thirty seven, three eight thirty eight, three nine thirty nine, four zero forty. चलो बच्चों, अभी फोर्टी के बाद कौन सा नंबर आता है? फोर वन फोर्टी वन। तो अभी लिखेंगे फोर वन फोर्टी वन की line. Four one forty one, four two forty two, four three forty three, four four forty four, four five forty five, four six forty six, four seven forty seven, four eight forty eight, four nine forty nine and five zero fifty. Okay बच्चों, तो आज हमने क्या सीखा? नंबर वन से लेके फिफ्टी तक।